जय हिंद बच्चों, एक टॉपिक जो हर एग्जाम में 100% पूछा ही जाता है, मतलब वो श्योरिटी है किसी भी प्रीलिम्स एग्जाम में, किसी भी आप सिविल सर्विस का एग्जाम ले लीजिए, स्टेट पीसीएस एग्जाम ले लीजिए, एसएससी का एग्जाम ले लीजिए, बैंक का पेपर ले लीजिए, या कोई भी एग्ज़ाम आप देंगे तो एक क्वेश्चन फिक्स है जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, वो है आपके पास report by various international organisations. तो आपकी जो अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ होती हैं वो रिपोर्ट्स देती हैं, उसके नाम पूछ लेता है कि ये संस्था जो है इससे किससे संबंधित है, किस रिपोर्ट से, या कोई रिपोर्ट दे देगा और बोलेगा किस ऑर्गेनाइजेशन की है। तो आज हम लोग जो है इसी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहली आपके पास जो है ऑर्गेनाइजेशन वो है WHO, World Health Organization, और जो ये रिपोर्ट देती है वो है Global Nutrition Report. ठीक है, अब ये WHO क्या है? ये एक स्पेशलाइज एजेंसी है यूएनओ की। यूएनओ में पंद्रह स्पेशलाइज एजेंसी होती हैं, उसमें से एक आपकी जो है वो आपके पास है WHO. ठीक है, इसके सिक्स ऑफिसेज हैं और डेढ़ सौ आपके फील्ड ऑफिसेज हैं। ठीक है, सिक्स रीजनल ऑफिसेज, डेढ़ सौ इसके फील्ड ऑफिसेज हैं। इसके अलावा इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में, और ये 1948 में स्टैब्लिश्ड हुई थी। इसके आज की रेट में जो है 194, एक सौ चौरानवे मेंबर स्टेट्स हैं और plus two other associated states हैं। WHO जो है उसका जो एस्टेब्लिशमेंट का डे है सेवेंथ अप्रैल 1948, तो इसी वजह से जो है आपका सेवेंथ अप्रैल जो होता है वर्ल्ड हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है। और इसकी जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडी होती है वो होती है वर्ल्ड हेल्थ असेंबली। इसका सबसे बड़ा जो कॉन्ट्रीब्यूटर है वो है द यूएसए। याद रखिएगा जो इसके सबसे बड़ा फंड प्रोवाइडर है वो आपके पास द यूएसए है। तो WHO के बारे में मैंने आपको बताया। अब एक क्वेश्चन आपके पास WHO के रिलेटेड आया है। WHO is the specialised agency of the UNO. It was established before the UNO. अभी जैसे हम लोगों ने बात करी कि WHO जो है वो आपकी एजेंसी कब स्टैब्लिश्ड हुई थी, आपकी 1948 में हुई थी और यूएनओ 1945 में। तो सेकंड ऑप्शन हो गया गलत, सेकंड हो गया गलत और पहला हो गया सही, तो आंसर हो गया वन ओनली। अब आता है नेक्स्ट आपकी ऑर्गेनाइजेशन और उसकी REPORTS, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या WEF। इसकी REPORTS कौन कौन सी है? पहला है ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट, दूसरी आपके पास है ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट, तीसरी आपके पास है travel and tourism report, competitiveness report, और चौथी आपके पास है ग्लोबल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिपोर्ट। तो आपके पास ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट ये यूपीएससी के सीएससी एग्जाम में पूछी गई है, global gender gender gap report, travel and tourism competitiveness report और ग्लोबल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिपोर्ट, ये चार रिपोर्ट ही पब्लिश करती है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो है आपके पास एक इंटरनेशनल एनजीओ है, ठीक है, जो कि आपके पास स्विट्जरलैंड में बेस्ड है। ये 24 जनवरी 1971 को स्टैब्लिश हुई थी by German engineer Klaus Schwab, और इसकी जो एनुअल मीटिंग होती है उसे डेवॉस में होती है, जिसे हम लोग डेवॉस मीटिंग भी कहते हैं।
अगला आपके पास है ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, IEA। याद रखिएगा ये अपने आप में IEA है। इसकी जो रिपोर्ट होती है उसको कहते हैं world energy outlook, world energy outlook. तो आपके पास जो अगेन जो आपके पास IEA है वो अपने आप में एक इंटरनेशनल NGO है। ये 1974 में स्टैब्लिश हुई थी OECD नाम की संस्था के अंदर, जो कि आपके डेवलप्ड नेशन का समूह है। 31 इसके मेंबर कंट्रीज़ हैं, 31 इसके मेंबर कंट्रीज़ हैं और 11 एसोसिएशन कंट्रीज़ हैं। इंडिया जो है आपके पास इसका मेंबर नहीं है, ग्या-, 31 मेंबर में नहीं है, 31 मेंबर में नहीं है, पर 11 एसोसिएट मेंबर में है। तो आपकी जो है ये स्टैब्लिश हुई थी 1973 के ऑयल क्राइसिस के बाद, तो आपको ये बात पता होनी चाहिए। रिपोर्ट का नाम फिर से याद रखिएगा आपके पास वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक। अगले ऑर्गेनाइजेशन है ये IEA नहीं, देखो IEA और इसमें कंफ्यूज मत होना। अगली ऑर्गेनाइजेशन है international atomic energy agency, IAEA। ये जो है रिपोर्ट सबमिट करते हैं, ये न्यूक्लियर एनर्जी से रिलेटेड है और रिपोर्ट इसके पास दो हैं। कौन कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करता है? टेक्निकल कॉपरेशन रिपोर्ट और न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रिव्यू। ये 1957 में स्टैब्लिश हुई थी, ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन विद इन यूएनओ, ठीक है। हालांकि अपनी खुद की ट्रीटीज है बट ये यूएन फ्रेमवर्क के अंडर में काम करती है, बोथ जनरल असेंबली और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के परव्यू में। IAEA जो है इसके तीन मेन मिशन है। पहला peaceful use of atomic energy, safeguard of atomic energy, nuclear safety. इसके मेंबर स्टेट्स 176 हैं। अगला ऑर्गेनाइजेशन है IMF, international monetary fund. इसमें है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और world energy outlook, world economic outlook. तो आपके तो याद रखिएगा ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और दूसरी कौन सी है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये दो रिपोर्ट ये पब-, पब्लिश करता है। अगला है बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट, जिसे हम लोग BIS कहते हैं, ठीक है। ये 63 इसमें सेंट्रल बैंक्स हैं और ये जो रिपोर्ट सबमिट करता है वो global financial system report submit करता है। अगला है FATF, financial action task force, और ये जो रिपोर्ट सबमिट करता है, पब्लिश करता है वो है ग्लोबल मनी लॉन्ड्रिंग रिपोर्ट। अगला है world wildlife fund, world wildlife fund, ठीक है। और ये रिपोर्ट जो आपकी देता है उसका नाम है, पहली है रिपोर्ट द एनर्जी रिपोर्ट और दूसरी है लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट। और लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट जो है अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है। अगेन जो WWF है वो अपने आप में 1961 में फॉर्म हुई थी, एक NGO है, ठीक है, जो कि आपको देखता है कि आपके ह्यूमन बीइंग का कितना इंपैक्ट पड़ा है ऑन द एनवायरनमेंट। नेक्स्ट आपके पास है world intellectual property right organisation, जिसे हम कहते हैं वीपो। ये जो रिपोर्ट देता है उसका नाम है world intellectual property report, WIPR। और यह भी याद रखना, जैसे आपके पास WHO एक स्पेशलाइज एजेंसी थी यूएनओ की, वैसी ये भी 15 स्पेशलाइज एजेंसी में से एक है।
अगला है वर्ल्ड बैंक, ये दो रिपोर्ट देगा, पहला ईज ऑफ डूइंग बिजनेस और दूसरी है world development report. तो world development report याद रखिएगा, वर्ल्ड बैंक देता है, यूपीएससी के सीएससी एग्जाम में पूछी गई है। अगला है यूएनडीपी, जिसे हम लोग कहते हैं यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये देता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, एचडीआर देता है, ठीक है, इसमें आप लोगों का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी होता है, ठीक है। अगला आपके पास है जो आपका यूएनडीपी है, वो largest UN development aid agency है, इसके 177 कंट्रीज में ऑफिसेज हैं और इसका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में है। ये 1965 22 नवंबर को फॉर्म हुई थी, ठीक है जी। अगली है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम लोग एफएओ कहते हैं, ये देती है आपका state of the world reports, ठीक है। एफएओ जो है आपके पास, ये आपके पास सबसे बड़ी जो है आपकी फूड प्रोग्राम चलाने वाली ऑर्गेनाइजेशन है और 195 इसके मेंबर स्टेट्स हैं, 194 कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन, ठीक है। 16 अक्टूबर 1945, 16 अक्टूबर 1945 को इसकी स्टेब्लिशमेंट हुई। हेडक्वार्टर इसका रोम में है, जो आपको पता होना चाहिए, तो क्योंकि ये सबसे बड़ा दुनिया प्रोग्राम चलाती है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ठीक है। और एक प्राइज भी देगी आपके पास, कौन सा, वर्ल्ड फूड प्राइज, ठीक है। अगला है UNIDO, United Nation Industrial Development Organisation, ये रिपोर्ट देती है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रिपोर्ट। अगला है United Nation Environmental Programme UNEP, और ये देती है action on air quality emission gap report और Global Environment Outlook, ये याद रखिएगा, global environment outlook, actions on air quality emissions gap report. अगला है UNDRR, United Nations Office for Disaster Risk Reduction, ये देता है global assessment report, global assessment report. तो ये आपके पास वेरियस एजेंसीज, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनकी रिपोर्ट मैंने आपको बताई। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आपको सब्सक्राइब करना है। यहाँ पर हम लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें कर रहे हैं ताकि आपका एग्जाम जो आप देने वाले हैं उसमें आपका स्कोर बहुत अच्छा है। तो फॉलो करते रहिए, Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। That's all for today. जय हिंद, जय भारत।